नमस्कार जी, मैं मंजू। आज जनवरी की पंद्रह तारीख है और पाँच जनवरी को मैंने एक वीडियो डाला था। तो ये पूसा वाले जो मैंने ये Calendula के फ्लावर्स लगाए तो बताया था। तो छोटू से पोट में, छोटे से चार इंची पोट में मैंने लगाए हैं। तो पाँच जनवरी को भी ये पहले से ही खिल रहा था कुछ दिनों से। तो आज देखो कितने दिन हो गए हैं खिलते हुए, तो अभी खिल ही रहे हैं। तो बाकी तो कलियां थी, तो एक फूल अभी खिल ही रहा है कितने लंबे टाइम से। तो पाँच को जब मैंने वीडियो डाला तो उसके हिसाब से आज ग्यारह दिन हो गए हैं। तो बहुत ही कमाल के जो फ्लावर्स लगते हैं। तो ये छोटू सा पोट जो चार इंची वाला, तो मैंने बताया था ना, ये मेरा हाथ अगर पूरा आता है तो छः इंची का होता है, तो ये बाहर जा रहा मेरा हाथ, तो अंदाजे से ये चार इंची का पोट है, छोटा सा पोट है। ये ऐसे ऊपर आ रहा है, ये ऐसे चार इंची का पोट है। तो इसमें ये देखिए पूसा वाले जो Calendula बहुत ही कमाल के। तो मैं और भी दिखाती हूँ ये Calendula पूसा वाले जो सीड मुझे तो बहुत ये बढ़िया लगते हैं। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, एक और भी ये काफ़ी दिनों से खिल रहा है, अभी पूरा खिला नहीं है। जैसे धूप पड़ेगी तेज़ तो ये भी पूरे अच्छे से खिल जाएगा। तो ये थोड़ा अलग कलर का है, तो खूब सारी लेयर लिए हुए। तो पूसा से जो न्यू दिल्ली से सीड जो मैंने मंगवाए थे तो वहाँ जाके ही मिलते हैं, ऑनलाइन वो नहीं मिलते हैं। तो इस तरह से मैंने ये बहुत ही अच्छे बढ़िया रिजल्ट्स रहे, कमाल के रिजल्ट्स रहे, बहुत ही बढ़िया। काफ़ी दिन तक ये खिलते रहते हैं। तो ग्यारह दिन तो उस हिसाब से हो गए कि जब मैंने पाँच को वीडियो डाला था तो एक फूल दिखाया था उसमें, तो वो वीडियो आप मेरा देख सकते हैं, वो Manju Handa organic gardening channel पर मैंने डाला हुआ है। और इसे आज मैं Manju Nature Lover चैनल पर डालूंगी इस वीडियो को। तो चूँकि आज धूप जो अच्छी निकली है, टेम्परेचर तो कम ही है, पर धूप अच्छी निकली है, तो मेरा गार्डन अभी भी खूब फूलों से भरा हुआ है, खूब अच्छे से ये फ्लावर जो हैं खिल रहे हैं। तो और एक चीज़ मैं शेयर करना चाहती हूँ कि एक दो दिन पहले ही मैंने जो Onion Greens harvest किए थे और मेरे किसी भाई बहन का कमेंट था कि हम भी लगाते हैं, हमारे तो होते ही नहीं हैं, तो फिर आप बताएं क्या करें। तो आप वो मेरे वीडियो जो मैंने ग्रो किए हैं तो वो मेरे देखें, तो उस उन उनसे वीडियो से आपको अच्छे से जानकारी मिल जाएगी और फिर आप उसी तरीके से लगाएं तो आपके भी अनियंस खूब अच्छे से होंगे। तो ये बोगनविलिया के फ्लावर्स भी बहुत ही बढ़िया होते हैं, मस्त होते हैं, बहुत लंबे टाइम तक ये खिलते रहते हैं। अगर अलग-अलग कलर्स के हों तो क्या ही कहने।
तो आज मैंने ये फिर से अभी सबसे पहले ये harvest किए हैं जो ग्रीन्स, अनियन के ग्रीन्स किए हैं। तो ये लगाना बहुत ही आसान है और छोटी छोटी टोकरी में आप इन्हें लगा सकते हैं। छोटी छोटी टोकरी में ही ये हो जाते हैं। अगर छोटे कोई बैग पड़े हैं तो उनमें भी आप इन्हें ग्रो कर सकते हैं। थोड़ी सी मिट्टी में, ज़रा सी मिट्टी में इन्हें आप ग्रो कर सकते हैं। तो मैंने पता नहीं कल या परसों परसों ये जो harvest किए थे तो अभी देखो बड़े होना शुरू हो गए, इतने बड़े बड़े हो गए हैं। तो ये कट लगाए तो ये ऊपर का सूख जाएगा और ये बड़े होना शुरू हो गए हैं। और अभी जो ये फ्रेश बिल्कुल ये दिख रहा होगा, ये अभी करे हैं ये इस वाली बास्केट से। तो देखते देखते ये भी हमारे जल्दी से बड़े हो जाएंगे। और मेरे गार्डन में जो मैंने बरसात के टाइम hibiscus, इतना बड़ा बड़ा फूल है, मैंने बताया था ना, मेरे हस्बैंड लाए थे कहीं से, कटिंग्स लाए थे। तो ये देखिए फूल तो सर्दियों में इनकी लाइफ भी मैंने देखा, एक जो फूल अभी सूखा मैंने इसमें से उतारा है तो वो बड़ी ठंड हो रही थी पिछले दिनों, तो चार दिन तक बना रहा। और इसमें मैंने क्या किया है ये भी वीडियो मैं शेयर करूँगी, इसमें क्या मैंने खाद डाली है। तो बहुत ही कमाल के रिजल्ट्स हैं इसके। तो इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। और एक ये अलग है, ये देसी वाला, ये भी डबल वाले हैं पर ये इस तरह से हैं, तो आप फ़र्क देख सकते हैं दोनों को मिला के। तो सर्दियों में ये बड़े मज़ेदार रहते हैं, एक दिन लाइफ नहीं रहती है इनकी, ज़्यादा दिन तक बने रहते हैं। गर्मियों में तो सिर्फ एक दिन खिलते हैं, शाम के टाइम फिर मुरझा जाते हैं, बट सर्दियों में इनका अपना ही अलग ही मज़ा है।